सो हेलो एवरीवन, बात करते हैं आज NBCC इंडिया लिमिटेड के बारे में। इस स्टॉक में आप देख रहे हैं अभी प्राइस डाउन चल रहा है, इसकी वजह आपको पता होगा वन रेशियो टू में ये बोनस प्रोवाइड कर रहे हैं। आप लोगों का पोर्टफोलियो अभी नेगेटिव भी शो हो रहा होगा क्योंकि आपके अकाउंट में ये अभी क्रेडिट नहीं हुआ है ये स्टॉक, ठीक है। सो वेट कीजिए इस स्टॉक में। इस वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊंगी क्या इसमें फ्रेश एंट्री का मौका बन रहा है या नहीं और कैसा स्टॉक है फंडामेंटली, ये भी आगे बताती हूँ। सो पूरी वीडियो वॉच कीजिएगा। बट यहाँ पे पहले बता देती हूँ वन रेशियो टू का मतलब क्या है कि आपके पास अगर टू स्टॉक है इसके तो आपको एक स्टॉक फ्री मिलेगा, ठीक है। यहाँ पर इसका मतलब ये है अगर हंड्रेड स्टॉक हैं तो फिफ्टी स्टॉक आपको फ्री मिलेंगे, मतलब वही है प्राइस यहाँ पर डाउन आ चुका है, क्वांटिटी बढ़ चुकी है। ओके, चलिए बात बात करते हैं यहाँ पे फंडामेंटली कैसा स्टॉक है ये। तो यहाँ पे ईयरली बेसिस में देखेंगे आप, ये ईयरली बेसिस में ये फिगर है, करोड़्स में इनका वैल्यू है। ओके, तो सेल्स देखेंगे आप, सेल्स इनकी बढ़ रही है ईयरली बेसिस में। अब तक यहाँ पे ten thousand six hundred forty five इनकी सेल्स हो चुकी है। और आप देखेंगे काफ़ी टाइम से मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी वन से इनकी जो सेल्स है मतलब चार पाँच सालों से बढ़ ही रही है। और जो खर्चे हैं अंडर सेल्स इनके खर्चे रहे हैं, जितने यहाँ पर एक्सपेंसेस है सेल्स है उतने इनके एक्सपेंसेस है। सो ओवरऑल जो हम देखेंगे यहाँ पर नेट प्रॉफिट, इनका नेट प्रॉफिट आप देखेंगे ये भी इंक्रीजिंग फेज़ में नज़र आ रहा है। दो चार साल से यहाँ पे प्रॉफिट इनका इंक्रीजिंग फेज़ में नज़र आ रहा है। अभी तक इन्होंने फोर हंड्रेड फोर्टी फोर करोड़ का प्रॉफिट जनरेट कर लिया है, नेट प्रॉफिट आप देख रहे हैं। सो ओवरऑल यहाँ पर प्रॉफिटेबल है कंपनी। आगे बैलेंस शीट में नज़र मारे सो बैलेंस शीट भी यहाँ पे बढ़िया है। वैसे गवर्नमेंट स्टॉक है सो बढ़िया ही है। यहाँ पर देखेंगे आप टू थाउजेंड फोर्टी सिक्स के रिजर्व में वन करोड़ का ही यहाँ पर इनके पास बोरिंग्स है, मतलब ज़्यादा खास नहीं है, जब चाहे उधारी चुका सकते हैं। अच्छा स्टॉक नज़र आ रहा है रिजल्ट के हिसाब से भी एंड बैलेंस शीट भी सही नज़र आ रही है। बाकी शेयर होल्डिंग पैटर्न में देखें अगर हम तो आप देखेंगे मेजॉरिटी यहाँ पे गवर्नमेंट के पास ही है, प्रमोटर्स यहाँ पे गवर्नमेंट ही है। सो sixty one percent stake, sixty two percent हम कह सकते हैं प्रमोटर्स मतलब गवर्नमेंट के पास है। और एफ आई आई के पास भी इसकी होल्डिंग है फोर पॉइंट फोर थ्री परसेंट और डी आई आई के पास भी इसकी होल्डिंग है। और पब्लिक को ओनली ट्वेंटी फोर परसेंट दिया गया है। So means share holding pattern भी इनका अच्छा नज़र आ रहा है। ओवरऑल चीज़ें यहाँ पे सही नज़र आ रही हैं। सो लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से शेयर सही नज़र आ रहा है। आगे बात करें यहाँ पर चार्ट पर क्या सपोर्ट रेजिस्टेंस निकल कर आ रहा है, तो वन हंड्रेड एट के अराउंड इसका सपोर्ट लेवल नज़र आ रहा है, one hundred eight point six zero rupees के around. Second support level one hundred four rupees के अराउंड नज़र आ रहा है। अगर आप लोग शॉर्ट टर्म पर्सपेक्टिव से इस स्टॉक में फ्रेश एंट्री लेना चाहें, वैसे तो सही है, स्टॉक ले सकते हैं आप लोग फ्रेश एंट्री। बाकी यहाँ पे 121 एंड 126 के लेवल्स ही आपको दिखा सकता है। तो एट योर ओन रिस्क इस स्टॉक में फ्रेश एंट्री का सोच सकते हैं आप लोग। वैसे बढ़िया रहेगा लॉन्ग टर्म परस्पेक्टिव से आप लोग इस स्टॉक में बनिए, लॉन्ग टर्म में अच्छे रिटर्न्स दिला सकता है। ये video only for education purpose से है। आई होप आप लोगों को समझ आई होगी, पसंद आई होगी। Thanks for watching this video.